हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब। हमने स्टार्ट किया था B pharmacy six semester biopharmaceutics and pharmacokinetics, और biopharmaceutics के लास्ट लेक्चर में हमने यूनिट नंबर वन को स्टार्ट किया था, जहां पर हमने देखा था एब्जॉर्प्शन के बारे में। हमने देखा था ड्रग किस तरह से एब्जॉर्ब हो रही है, किस तरह से सिस्टमिक सर्कुलेशन में जा रही है, कौन-कौन से फैक्टर हैं जो कि ड्रग के एब्जॉर्प्शन को अफेक्ट करते हैं। साथ ही साथ देखा था non per oral extra vascular routes. अब आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे Distribution. ड्रग का एब्जॉर्प्शन तो हो गया, अब एब्जॉर्प्शन होने के बाद ड्रग का होगा Distribution, और ड्रग का Distribution जो है हमारे अलग-अलग बॉडी पार्ट्स में होगा, जैसे कि liver, lung, kidney, heart, brain, अलग-अलग टिश्यू में होगा। तो ड्रग का Distribution किस तरह से होता है, कौन-कौन से ऐसे फैक्टर है जो कि ड्रग के Distribution को अफेक्ट करते हैं, Tissue permeability of drug क्या होता है, binding of drug with protein क्या होता है, apparent volume of distribution क्या होता है, सब कुछ आज के इस लेक्चर में देखने वाले हैं। तो लेक्चर को ध्यान से सुनना। आज आपका Distribution का एक बेसिक लेक्चर है। नेक्स्ट लेक्चर में बहुत ही अच्छे से प्रोटीन बाइंडिंग के ऊपर एक डिटेल नोट हम देखने वाले हैं, जहां पर clinical significance, kinetics of protein binding, factor affecting सब कुछ देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Distribution.
अगर आपको और लेक्चर की रिक्वायरमेंट है तो आप चेक कर सकते हैं हमारी प्लेलिस्ट, जहां पर आपको यूनिट वाइज सारे लेक्चर मैंने मेंशन किए हुए हैं। और अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो आप चेक कर सकते हैं हमारी Application, Depth of Biology की Application आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, और आपको वहां पर सारे नोट्स अवेलेबल मैंने कराए हुए हैं। वहां पर लाइव लेक्चर्स भी होते हैं, ऑनलाइन क्लासेस भी होती है, तो ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा Depth of Biology Application. चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को। सबसे पहले मान लीजिए मैं यहाँ पर खड़ा हूँ, हालांकि मैं इससे कहीं ज़्यादा अच्छा दिखता हूँ, पर फिर भी मान लीजिए कि ये मैं हूँ और यहाँ पर ये ड्रग है, कन्वेंशनल डोजेस फॉर्म है, टैबलेट है, सिरप है, कैप्सूल है, कुछ भी है। इसको मैंने ओरली लिया, अब ये मेरे स्टमक में जाएगी। आपको पता है, आपने पढ़ रखा है, आप पढ़े लिखे हैं। सबसे पहले इसका डिसइंटीग्रेशन होगा, फिर इसका डिसोल्यूशन होगा। अब ड्रग फ्री फॉर्म में रिलीज हो चुकी है और ड्रग एब्जॉर्ब हो चुकी है। ड्रग के एब्जॉर्ब होने के बाद अब ड्रग को हमारे अलग-अलग बॉडी पार्ट में जाना है, जैसे कि उसको लीवर में जाना है, लंग्स में जाना है, किडनी में जाना है, हार्ट में जाना है। अलग-अलग बॉडी पार्ट में ड्रग जो है जाएगी। लीवर में जाएगी, किडनी में जाएगी, हार्ट में जाएगी, लंग में जाएगी, ब्रेन में जाएगी, ठीक है। क्योंकि ड्रग किसके साथ आगे बढ़ेगी? ड्रग बढ़ेगी खून के बहाव के साथ, ब्लड के फ्लो के साथ। तो ब्लड का फ्लो हर जगह है, हमारे हर टिश्यू में, हर सेल में, हर बॉडी के ऑर्गन में ब्लड का फ्लो हो रहा है, ठीक है, एक कांस्टेंट रेट से हो रहा है। तो ब्लड के फ्लो के साथ ड्रग भी फ्लो करेगी और ड्रग फ्री फॉर्म में फ्लो नहीं करती, ड्रग जो है बाइंड हो जाती है प्रोटीन के साथ। यह ड्रग है, ये बाइंड हो जाएगी हमारे ब्लड में जो प्रोटीन प्रेजेंट है उनके साथ। कई तरह के प्रोटीन होते हैं जैसे human serum albumin, alpha acid glycoprotein और भी कई तरह के प्रोटीन हैं जो कि प्रोटीन बाइंडिंग में डिटेल स्टडी करेंगे। तो अभी इतना याद रख लीजिए कि आपकी जो ड्रग है, चाहे वो एंटीपायरेटिक है, एनाल्जेसिक है, जो भी आपकी ड्रग है, एंटी हाइपरलिपिडेमिक है, वो ड्रग जो है बाइंड होगी प्रोटीन के साथ और ड्रग और प्रोटीन का क्या बनेगा, कॉम्प्लेक्स बनेगा, जिसको आप बोलते हो डीपीसी, ड्रग प्रोटीन कॉम्प्लेक्स, और we can say PDC, protein drug complex. और ये प्रोटीन ड्रग कॉम्प्लेक्स जो है साइट ऑफ एक्शन पे जाएगा, जहां पर भी इसको एक्शन शो करना होगा, either liver, kidney, heart, lung, brain, कहीं पर भी इसको अपना एक्शन शो करना है तो ब्लड के थ्रू होते हुए ये ड्रग जो है पूरी बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट होती है। इतना आपको याद रखना है। और ड्रग जो है प्रोटीन के साथ कंबाइन होती है और ड्रग प्रोटीन कॉम्प्लेक्स बनता है। ठीक है सर, हमें यहाँ तक क्लियर हो गया। आपने बोला कि ड्रग जो है प्रोटीन के साथ जुड़ेगी और ड्रग प्रोटीन का कॉम्प्लेक्स बनेगा, बहुत अच्छी बात है। अभी ड्रग प्रोटीन के कॉम्प्लेक्स के बारे में थोड़ी बातें आप समझ लो जो कि आपको बहुत ही अच्छे से याद रखनी है। सबसे पहली बात कि जब भी ड्रग प्रोटीन के साथ जुड़ा रहेगा उसका मेटाबॉलिज्म नहीं होगा। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि ड्रग का मेटाबॉलिज्म नहीं होगा अगर ड्रग जो है प्रोटीन के साथ जुड़ा है। साथ ही साथ उसका एक्सक्रीशन नहीं होगा, उसका एलिमिनेशन नहीं होगा, ना ही उसका कोई एक्शन आएगा। वो फार्माकोलॉजिकल इनर्ट रहेगा, फार्माकोलॉजिकल इनएक्टिव रहेगा, उसका कोई भी एक्शन नहीं आएगा। तो ध्यान रखना, ड्रग यहाँ पर आप देखिए, जब आपकी ड्रग प्रोटीन के साथ कॉम्प्लेक्स बना के रखी होगी तब ड्रग का मेटाबॉलिज्म पॉसिबल नहीं है, एक्सक्रीशन पॉसिबल नहीं है, एलिमिनेशन पॉसिबल नहीं है, उसका कोई भी एक्शन पॉसिबल नहीं है, वो फार्माकोलॉजिकल इनएक्टिव रहती है। साथ ही साथ अगर ड्रग आपकी बॉडी में ज़्यादा देर तक रहेगी, क्योंकि ड्रग का मेटाबॉलिज्म नहीं हो रहा है, एक्सक्रीशन नहीं हो रहा है, एलिमिनेशन नहीं हो रहा, तो ड्रग का टाइम आपकी बॉडी में बढ़ता जा रहा है, क्योंकि ड्रग मेटाबोलाइज नहीं हो रही, मेटाबोलाइज नहीं हो रही तो निकलेगी नहीं बॉडी से बाहर, तो ड्रग का टाइम बढ़ता जा रहा है। तो हम ये कह सकते हैं जब ड्रग प्रोटीन का कॉम्प्लेक्स बना रहता है तो ड्रग की हाफ लाइफ बढ़ जाती है। तो ये सारे पॉइंट्स आपको याद रखने हैं कि ड्रग की हाफ लाइफ ज़्यादा होती है जब वो प्रोटीन कॉम्प्लेक्स के साथ रहता है, मेटाबॉलिज्म नहीं होता, उसका एक्सक्रीशन नहीं होता, एलिमिनेशन नहीं होता, उसका कोई भी एक्शन नहीं आता, वो फार्माकोलॉजिकली इनएक्टिवेट रहता है, इनएक्टिव रहता है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। तो ये ड्रग प्रोटीन कॉम्प्लेक्स के बारे में बातें थी जो आपको याद रखनी है। अब एक बात और, जैसे मान लीजिए ड्रग है आपकी बॉडी में एब्जॉर्ब हो गई है, वो Distribution के लिए तैयार है, तो ड्रग के साथ क्या क्या होने वाला है? ड्रग के साथ एक नंबर ऑफ प्रोसेसेस होती है। नंबर ऑफ प्रोसेसेस का मतलब कि बहुत सारी प्रोसेसेस होने वाली है ड्रग के साथ। जैसे कि उसका हो सकता है Distribution, ड्रग या तो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, या फिर ड्रग का एक्सक्रीशन हो सकता है, या फिर ड्रग का एलिमिनेशन हो सकता है, या फिर ड्रग का मेटाबॉलिज्म हो सकता है। तो जब ड्रग हमारी बॉडी में आती है तो उसका मेटाबॉलिज्म हो सकता है, एलिमिनेशन हो सकता है, एक्सक्रीशन हो सकता है, Distribution हो सकता है, और इन सारी प्रोसेस को मिलाकर हम बोलेंगे डिस्पोजिशन। तो ड्रग का बोल रहे हैं हम डिस्पोजिशन हो सकता है। डिस्पोजिशन का मतलब होता है कि ड्रग का Distribution हो सकता है, एक्सक्रीशन हो सकता है, एलिमिनेशन हो सकता है, मेटाबॉलिज्म हो सकता है। तो ड्रग का बॉडी में एंटर होने के बाद ये सारी प्रोसेस होना स्वाभाविक है और इसको बोलते हैं डिस्पोजिशन प्रोसेस। तो यहाँ पर ये वर्ड मैंने यूज भी किया है, after entry into the systemic circulation. Drug की बात चल रही है कि जब ड्रग हमारे सिस्टमिक सर्कुलेशन में, हमारे ब्लड सर्कुलेशन में एंटर हो जाती है, तब उसके साथ बहुत तरह की प्रोसेसेस होती है, उसको हम कहते हैं डिस्पोजिशन। जैसे कि उसका होता है Distribution, एलिमिनेशन, एक्सक्रीशन और मेटाबॉलिज्म। और मेटाबॉलिज्म को हम कहते हैं bio transformation. As you know very well, bio transformation और मेटाबॉलिज्म आपके लीवर में होता है। लीवर में कई तरह के एंजाइम होते हैं, सबसे मेन एंजाइम होता है साइटोक्रोम पी फोर फिफ्टी, जो कि मेनली बहुत सारी ड्रग्स को मेटाबोलाइज कर देता है। नॉन पोलर को पोलर में, हाईली टॉक्सिक को लेस टॉक्सिक में कन्वर्ट करने का काम होता है लीवर का। और we can say pro drug को एक्टिवेट करना, एक्टिवेट ड्रग को इनएक्टिवेट करना, ये सारा काम भी आपका लीवर ही देखता है। ठीक है, एक बात और याद रखो कि Distribution एक रिवर्सिबल प्रोसेस है। देखो, drug distribution is defined as the reversible transfer of drug. अब यहां पर एक वर्ड आएगा कंपार्टमेंट, तो आइए समझते हैं कंपार्टमेंट का मतलब क्या होता है। कंपार्टमेंट आपको आगे यूनिट नंबर थ्री में बहुत अच्छे से समझ में आएंगे। फिलहाल मैं आपको एक आइडिया दे देता हूं कि कंपार्टमेंट एक हाइपोथेटिकल मॉडल है, हाइपोथेटिकल मॉडल है। ठीक है, हमने ये कंपार्टमेंट क्यों बोला है? हमने टिश्यू को और we can say group of tissue को कंपार्टमेंट बोला है। जैसे कि आपका लीवर हो गया, किडनी हो गया, एक कंपार्टमेंट आपका हार्ट हो गया, एक आपका ब्रेन हो गया। तो अलग-अलग तरह के आपने कंपार्टमेंट बना दिए। ये एक हाइपोथेटिकल मॉडल है। अब इसको बनाने के पीछे का कारण क्या है कि ड्रग का Distribution हमें पता करना है कि ड्रग कितना कहाँ पर है। ठीक है, तो ड्रग के Distribution को पता करने के लिए हमने अलग-अलग तरह के कंपार्टमेंट बनाए। Compartment are the hypothetical model, जैसे कि टिश्यू और we can say group of tissue, जैसे लीवर, हमारा किडनी, हमारा हार्ट, हमारा ब्रेन, हमारा लंग्स। ठीक है, तो we can say tissue और ग्रुप ऑफ टिश्यू, उसको हमने बोला है compartment. Compartment are the hypothetical model. अभी आपके लिए इतना जानना बहुत है क्योंकि आगे जाके यूनिट नंबर थ्री में आपको बहुत सारे कंपार्टमेंट मॉडल पढ़ने हैं, one compartment, IV bolus, open bolus. तो फिलहाल के लिए इतना याद रखिए कि कंपार्टमेंट मॉडल से हमारा मतलब है कि एक हाइपोथेटिकल मॉडल है जहां पर हम ड्रग का Distribution का और we can say drug के अमाउंट का पता करते हैं। और कंपार्टमेंट का मतलब होता है टिश्यू और we can say group of tissue, जैसे कि अलग-अलग कंपार्टमेंट होते हैं, आपका लीवर, आपका किडनी, आपका हार्ट, आपका ब्रेन, आपका लंग्स।
ठीक है सर, हमें यहाँ तक क्लियर हो गया डिफरेंट टाइप ऑफ कंपार्टमेंट होते हैं जहाँ पर ड्रग अलग अलग तरह से डिस्ट्रीब्यूट होती है। अब एक टॉपिक और मैं आपको यहीं पे समझा देता हूँ ताकि आपको आगे दिक्कत ना आए। जैसे मान लीजिए आपकी ब्लड वेसल है और ब्लड वेसल में ब्लड फ्लो हो रहा है, ये रेड कलर से मैंने आपको ब्लड फ्लो होते हुए दिखा दिया। अब आपके ब्लड में अलग अलग तरह के प्रोटीन होते हैं, जैसे alpha acid glycoprotein, human serum albumin और we can say albumin, जिससे ड्रग आके बाइंड होती है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। अब मैं बताना क्या चाह रहा हूँ वो ध्यान से सुनना। एक वर्ड है परफ्यूजन रेट। परफ्यूजन रेट मतलब कि ब्लड फ्लो से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है? ब्लड फ्लो से। अगर मैं आपको बोलूं कि आपके लीवर में, आपके किडनी में, आपके ब्रेन में, आपके हार्ट में अच्छे से ब्लड फ्लो होता है, कांस्टेंट रेट से ब्लड फ्लो होता है, इधर भी ब्लड फ्लो हो रहा है, इधर भी ब्लड फ्लो हो रहा है, कांस्टेंट रेट से सभी जगह ब्लड फ्लो हो रहा है। अब ब्लड के फ्लो होने के साथ ड्रग्स भी तो वहाँ पे जाएगी, क्योंकि ड्रग्स किसके साथ फ्लो हो रही है? ब्लड के साथ, तो ड्रग्स भी वहाँ पर जा रही है। ठीक है, आपके हार्ट में, ब्रेन में, किडनी में, लंग्स में, लीवर में ब्लड सर्कुलेशन के साथ ड्रग्स भी पहुंच रही है, क्योंकि ब्लड सर्कुलेशन कांस्टेंट है, एक यूनिफॉर्म ब्लड सर्कुलेशन हो रहा है तो ड्रग भी यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होनी चाहिए, पर ऐसा नहीं है। अब ऐसा क्यों नहीं है वो ध्यान से सुनो। जैसे मान लीजिए ये हार्ट है, ये ब्रेन है, ये किडनी है, ये लंग्स है, यहाँ पर ड्रग तो बराबर पहुंची, पर यहाँ पर डिपेंड करता है कि ड्रग का नेचर क्या है। क्योंकि मान लीजिए अगर उसे हार्ट सेल को क्रॉस करना है तो ड्रग का वैसा नेचर भी तो होना चाहिए कि वो हार्ट सेल को परमिएट कर सके। As you know very well, cell से टिश्यू बनते हैं, टिश्यू से ऑर्गन बनते हैं, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम बनते हैं। ठीक है, तो ये टिश्यू है मान लीजिए, या फिर आप मान लीजिए सेल है, कार्डियक सेल है, तो यहाँ पर ड्रग का नेचर डिपेंड करता है ना, जैसी ड्रग वैसे ही क्रॉस कर पाएंगे। मान लीजिए कार्डियक सेल एक्सेप्ट ही नहीं कर रही उस ड्रग को, तो वो क्रॉस ही नहीं कर पाएगी ड्रग, और वो ड्रग सेल के अंदर ही नहीं आ पाएगी। ठीक है, जैसे एक एग्जांपल देता हूँ, ये हमारी सेल मेम्ब्रेन है, this is our cell membrane. अब आपकी ड्रग कैसी होनी चाहिए? लिपोफिलिक होनी चाहिए, हाईली लिपोफिलिक होनी चाहिए। हाईली लिपोफिलिक का मतलब होता है कि पार्टीशन कोफिशिएंट बहुत ज़्यादा होना चाहिए ड्रग का, तभी जाके वो सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करके अंदर आ सकती है। अब ऐसा क्यों? क्योंकि आपकी सेल मेम्ब्रेन जो है, as you know very well, आपकी सेल मेम्ब्रेन जो है फॉस्फोलिपिड की बनी है, तो लिपोफिलिक नेचर होना चाहिए ड्रग का, हाईली लिपोफिलिक नेचर होना चाहिए ड्रग का, और we can say partition coefficient ज़्यादा होना चाहिए ड्रग का। देन ड्रग जो है इजीली ब्लड ब्रेन बैरियर को, ब्लड प्लेसेंटल बैरियर को, ब्लड टेस्टिस बैरियर को, और कोई सा भी बैरियर हो उसको क्रॉस कर लेगी। और वी कैन से ड्रग जो है सेल मेम्ब्रेन को, बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन को इजीली क्रॉस करके अपने साइट ऑफ एक्शन पे जाके अपना एक्शन शो कर देगी। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। तो यहाँ पर मैंने कहने का मतलब ये था कि जब ब्लड फ्लो बराबर हो रहा है लीवर में, किडनी में, लंग में, ब्रेन में, हार्ट में, तो ड्रग का distribution में फ़र्क क्यों? क्योंकि ड्रग भी तो ब्लड के साथ ही जा रहा है। तो ड्रग के distribution में फ़र्क इसलिए है क्योंकि टिश्यू की परमिएबिलिटी डिपेंड करती है कि ड्रग पेनिट्रेट होगा नहीं होगा। टिश्यू जिस नेचर का, ड्रग भी उसी नेचर की होनी चाहिए, तभी ड्रग अंदर जा पाएगी। एक एग्जाम्पल मैंने आपको दे दिया लिपोफिलिसिटी से। यहाँ तक क्लियर हो गया? क्योंकि हर ड्रग का नेचर अलग है, हर टिश्यू का नेचर अलग है, और इन दोनों का नेचर कंपेटेबल होगा तभी जाके ये पेनिट्रेट कर पाएगी, अपने साइट ऑफ एक्शन पे पहुंच पाएगी और अपना एक्शन शो कर पाएगी। ठीक है, अब देखो यहाँ पर आपको दे रखा है परमिएशन, इसको ध्यान से समझना और सुनना। ये डायग्राम आपको एज इट इज़ बनाना है Distribution में, मैं आपको इसको समझा देता हूँ बहुत अच्छे से। देखिए अभी तक की कहानी आपको क्लियर है कि ड्रग आई, ड्रग ने प्रोटीन के साथ कॉम्प्लेक्स बनाया और ड्रग प्रोटीन कॉम्प्लेक्स बना और we can say protein drug complex बना। अब उसके बाद आपको पता है कि ड्रग प्रोटीन कॉम्प्लेक्स और प्रोटीन ड्रग कॉम्प्लेक्स जो है फार्माकोलॉजिकल इनएक्टिव होता है, इसका मेटाबॉलिज्म भी नहीं हो सकता, इसका एक्सक्रीशन भी नहीं हो सकता, इसका एलिमिनेशन भी नहीं हो सकता, इसकी हाफ लाइफ भी ज़्यादा होती है। और जब ड्रग फ्री फॉर्म में रिलीज होगी तभी वो एक्शन शो कर पाएगी, क्योंकि ड्रग अभी तक प्रोटीन के साथ बाइंड थी तो ड्रग ने कोई भी एक्शन शो नहीं किया। जैसे ही प्रोटीन अलग होगा ड्रग अलग होगी, ड्रग अलग होने को हम बोलेंगे ड्रग फ्री फॉर्म में आएगी और वी कैन से ड्रग जो है फ्री ड्रग कहलाएगी या फिर अनबाउंड ड्रग कहलाएगी। तो ध्यान रखना ड्रग प्रोटीन कॉम्प्लेक्स बना, अब प्रोटीन ने क्या करा, वहां तक ले गया, अब साइट ऑफ एक्शन तक ले जाने के बाद प्रोटीन अलग हो जाता है। प्रोटीन बाउंड ड्रग थी पहले, आप ध्यान से देखिए यहाँ पर प्रोटीन बाउंड ड्रग थी, ये प्रोटीन बाउंड ड्रग। अब प्रोटीन कोई सा भी हो सकता है, human serum albumin, alpha acid, glycoprotein one two, अलग अलग तरह के होते हैं, आगे हम डिटेल स्टडी करेंगे प्रोटीन बाइंडिंग में। तो प्रोटीन बाउंड ड्रग जो है साइट ऑफ एक्शन पे आने के बाद प्रोटीन अलग हो जाता है और ड्रग अलग हो जाती है। जब ड्रग अलग होती है तो हम उसे कहते हैं फ्री ड्रग और we can say unbound drug. ये अनबाउंड ड्रग जो है कैपिलरी वॉल को क्रॉस करके आपके एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में आती है। आई रिपीट, ब्लड से होते हुए एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में आना ड्रग का कैपिलरी वॉल को क्रॉस करके, उसे हम कहते हैं परमिएशन ऑफ ड्रग। तो यहाँ पर मैंने लिखा है परमिएशन ऑफ फ्री और we can say unbound drug. Unbound क्यों लिखा है? क्योंकि वो अब प्रोटीन के साथ नहीं जुड़ी है, प्रेजेंट इन द ब्लड. ये ड्रग अभी तक कहाँ थी? ब्लड में थी। ब्लड से होते हुए ये कहाँ जा रही है? ईसीएफ में जा रही है। किसको क्रॉस करके जा रही है? कैपिलरी वॉल को क्रॉस करके जा रही है। और ये जो स्टेप होता है ये फास्ट स्टेप होता है। उसके बाद आप देख सकते हैं एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में जब आपकी ड्रग आ चुकी है तो ये ड्रग एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से इंट्रा सेलुलर फ्लूइड में जाएगी और ये जो स्टेप होती है ये स्लो स्टेप होती है जिसको हम कहते हैं rate determining step. Slow step है तो आसानी से हम किस रेट से हो रहा है पता लगा सकते हैं, किस स्पीड से हो रहा है पता लगा सकते हैं। That's why it is also known as rate determining step. और यहाँ पर एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से इंट्रा सेलुलर फ्लूइड की तरफ ड्रग जब मूव करती है तो उसको सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करना पड़ता है। ये सारी बातें आपको ध्यान रखनी है और एज इट इज़ आपको लिखना है। शुरू में ड्रग प्रोटीन का कॉम्प्लेक्स था, प्रोटीन जो है ड्रग के साथ बाउंड फॉर्म में था, फिर ड्रग जो है अलग हुआ, फ्री फॉर्म में हुआ, अनबाउंड फॉर्म में हुआ, फिर ड्रग जो है ब्लड के थ्रू होते हुए एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में पहुंचा। अब ब्लड से एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में ड्रग जब जा रहा है तो किसको क्रॉस करके जा रहा है? कैपिलरी वॉल को क्रॉस करके जा रहा है। उसके बाद एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में जैसे ही ड्रग आया, ये जो स्टेप थी ये फास्ट स्टेप थी। अब एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से इंट्रा सेलुलर फ्लूइड में ड्रग को जाना है तो वो सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करेगा। ये जो स्टेप होती है ये स्लो स्टेप होती है और we can say rate determining step होती है।
अब जैसे ही ये ड्रग यहाँ पर आई आपके इंट्रासेलुलर फ्लूइड में, ये टिश्यू से जुड़ जाएगी और अपना एक्शन शो कर देगी। यहाँ तक क्लियर हो गया आपको? तो ये जो Distribution का स्टेप है ना, ये दो फैक्टर पे डिपेंड कर रहा है। एक तो ब्लड से ईसीएफ में ड्रग किस रेट से जा रही है और ईसीएफ से आईसीएफ में। आप देखिए blood to ECF, ECF to ICF, intracellular fluid. Confuse नहीं होना, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड को आप इंटरस्टिशियल भी कहते हैं। चलिए अब हम देखेंगे फैक्टर अफेक्टिंग Distribution. ऐसे कौन-कौन से फैक्टर हैं जो कि आपके Distribution को अफेक्ट कर रहे हैं। तो ड्रग के Distribution को अफेक्ट करने के लिए सबसे पहला फैक्टर है Tissue permeability. अभी अभी मैंने आपको बताया कि टिश्यू उस ड्रग को एक्सेप्ट कर रहा नहीं कर रहा, वो भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। देखो कब टिश्यू एक्सेप्ट करेगा वो मैं आपको एक ओवरऑल बता देता हूँ, यहाँ पर ध्यान से देखिए और समझिए। देखो जब ड्रग आपकी फ्री फॉर्म में होगी तभी वो सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस कर पाएगी। आप देख सकते हैं बड़ी आसानी से क्रॉस कर लिया जब ड्रग फ्री फॉर्म में है। ड्रग का नेचर अगर लिपोफिलिक होगा तो बड़ी आसानी से वो सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस कर लेगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। उसका मॉलिक्यूलर वेट 50 टू 600 डेल्टन या फिर आप बोल लीजिए 500 टू 600, कई का बहुत ज़्यादा कम होता है इसलिए मैंने कम लिख दिया, मतलब इस रेंज में होगा तो भी वो इजीली क्रॉस कर लेगी। अगर आपकी ड्रग का पार्टीशन कोफिशिएंट हाई होगा, हाई पार्टीशन कोफिशिएंट का मतलब ही क्या होता है, लिपोफिलिसिटी ज़्यादा होना। तो हमने पहले ही कह दिया लिपोफिलिक ड्रग होगा और वी कैन से लिपोफिलिसिटी ज़्यादा होगी और we can say higher the partition coefficient easily the drug can cross blood brain barrier, blood placental barrier, blood testis barrier, biological membrane, cell membrane, अलग अलग तरह बोल सकते हैं, ठीक है, अलग अलग तरह के बैरियर होते हैं हमारे पूरी बॉडी में। उसके बाद आप देख सकते हैं अनआयनाइज्ड ड्रग होगी तो ईजिली क्रॉस कर लेगी सेल मेम्ब्रेन को। ड्रग का साइज अगर 50 डेल्टन से कम होगा तो इजीली क्रॉस कर लेगा। तो आपने देखा कि अगर ड्रग फ्री फॉर्म में होती है, लिपोफिलिक होती है, पार्टीशन कोफिशिएंट उसका ज़्यादा होता है, अनआयनाइज्ड फॉर्म में होती है, ड्रग साइज उसका 50 डेल्टन से कम होता है, तो वो इजीली सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस कर लेती है। बट कब नहीं कर पाती, जब ड्रग का प्रोटीन के साथ कॉम्प्लेक्स है। ये तो मैंने आपको पहले ही बता दिया, जब ड्रग का प्रोटीन के साथ कॉम्प्लेक्स होगा तो ना तो वो एब्जॉर्ब होगी, ना वो एक्शन दे पाएगी, फार्माकोलॉजिकली इनर्ट रहेगी, ना उसका मेटाबॉलिज्म होगा, ना एक्सक्रीशन होगा, ना एलिमिनेशन होगा, उसकी हाफ लाइफ भी बढ़ जाएगी। उसके बाद ना मैंने आपको बोला कि आयोनाइज्ड ड्रग भी क्रॉस नहीं कर सकती, क्योंकि अनआयोनाइज कर रही है तो ऑब्वियसली बात है इसका अपोजिट क्या हो गया, आयोनाइज्ड। तो आयोनाइज्ड ड्रग भी क्रॉस नहीं कर सकती सेल मेम्ब्रेन को। तो यहाँ पर मैंने साफ-साफ लिखा है कि अगर आपकी ड्रग पोलर है या आपकी ड्रग आयोनाइज्ड है या आपकी ड्रग का साइज 50 डेल्टन से ज़्यादा है, क्योंकि कम वाली तो कर रही है क्रॉस 50 डेल्टन से कम वाली, पर अगर आपका साइज ड्रग का 50 डेल्टन से ज़्यादा है तो then not able to cross the cell membrane, or we can say biological membrane, or we can say placental barrier, or we can say blood CSF barrier, or we can say blood testis barrier. किसी भी बैरियर को, किसी भी बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन को, किसी भी सेल मेम्ब्रेन को ड्रग जो है क्रॉस नहीं कर पाएगी अगर ड्रग पोलर नेचर की है, आयोनाइज्ड है और 50 डेल्टन से ज़्यादा उसका साइज है।
ठीक है, और भी कई तरह के फैक्टर है यहाँ पर आपको दे रखे हैं। देखो यहाँ पर मैंने आपको जो बैरियर बताए थे, जैसे capillary endothelial barrier, blood brain barrier, B B B, एक बी बी समझती नहीं, एक्स्ट्रा बी और लग गया, ठीक है। Cell membrane barrier, blood placental barrier, blood testis barrier, blood C S F barrier. तो यहाँ पर मैंने साफ साफ लिखा है to cross the B B B, blood brain barrier है, बी बी नहीं है ये। To cross the B B B drug must be highly lipophilic in nature. किसी भी बैरियर को क्रॉस करने के लिए ड्रग का पार्टीशन कोफिशिएंट ज़्यादा होना चाहिए, ड्रग की लिपोफिलिसिटी ज़्यादा होनी चाहिए, ड्रग का लिपोफिलिक नेचर होना चाहिए, तभी जो है ड्रग इजीली क्रॉस कर पाएगी हमारे बैरियर्स को। उसके बाद यहाँ पे लिखा है परफ्यूजन रेट, मैंने आपको पहले ही बता दिया, ब्लड फ्लो जितना ज़्यादा ड्रग का Distribution भी उतना ही ज़्यादा, क्योंकि ड्रग किससे डिस्ट्रीब्यूट हो रही है, ब्लड फ्लो ही से तो हो रही है। उसके बाद है आपका binding of drug to tissue compartment, इसे आप कंपोनेंट कर लीजिएगा, ठीक है। Binding of drug to tissue component मतलब कि आपका जो ड्रग है ना वो ब्लड कंपोनेंट से जुड़ सकता है, जैसे कि आरबीसी से जुड़ सकता है, ठीक है। आगे देखेंगे वो प्रोटीन बाइंडिंग में देखा जाएगा, वहाँ पर पढ़ाऊंगा इसको मैं, तो ध्यान रखना ये भी एक फैक्टर है जो कि अफेक्ट करता है Distribution को। नेक्स्ट है आपका मिसेलेनियस। मिसेलेनियस में आता है age, pregnancy, obesity, diet, disease state, drug interaction. एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे मान लीजिए कोई बीमारी हो गई और उस बीमारी की वजह से या तो एल्बुमिन का लेवल बढ़ गया या एल्बुमिन का लेवल कम हो गया। As you know very well, albumin एक प्रोटीन होता है जो कि ड्रग को जोड़ता है। अब अगर एल्बुमिन ज़्यादा है तो ड्रग ज़्यादा जुड़ जाएगी और ड्रग इनएक्टिव हो जाएगी, और अगर मान लो एल्बुमिन कम है तो ड्रग जुड़ ही नहीं पाएगी, तो ट्रांसफ़र नहीं हो पाएगी। तो दोनों ही कंडीशन में ड्रग का Distribution अफेक्ट हो रहा है। तो एल्बुमिन का लेवल अफेक्ट होने से ड्रग का Distribution अफेक्ट हो रहा है, और एल्बुमिन अफेक्ट क्यों हो रहा है? किसी भी बीमारी के कारण। तो किसी भी बीमारी के कारण अगर आपके ब्लड के प्रोटीन अफेक्ट होंगे तो आपके ड्रग का Distribution भी अफेक्ट होगा। डाइट के कारण होता है, अगर आप फालतू के जंक फूड्स खा रहे हैं तो उसकी वजह से ओबेसिटी बढ़ रही है। ओबेसिटी क्यों बढ़ रही है? क्योंकि एडिपोज टिश्यू का लेवल बढ़ रहा है, हाई हो रहा है, ठीक है। प्रेगनेंसी में Distribution अफेक्ट हो सकता है। ड्रग का इंटरेक्शन हो गया, मान लीजिए सिनर्जिज्म, एंटागोनिज्म, कोई भी इफेक्ट आया पर ड्रग आपस में इंटरेक्ट कर लिए, और अगर ड्रग का इंटरेक्शन हो गया तो Distribution जैसा पहले होना चाहिए था, इंटरेक्शन के बाद वैसा नहीं हो पा रहा है। एज की वजह से नियोनेट्स में अलग, एडल्ट्स में अलग, महिलाओं में अलग, आदमी में अलग, सब में अलग अलग होता है, बुढ़ापे में अलग। तो ये सब क्या है? ये सब फैक्टर्स हैं, मिसलेनियस फैक्टर्स हैं जो कि Distribution of drug को अफेक्ट कर रहे हैं। Age, pregnancy, obesity, diet, disease state और ड्रग इंटरैक्शन, ठीक है। अब देखो Tissue परमिएशन, मैंने आपको बोला ना कि Distribution of drug कैसे अल्टर हो रहा है, एक तो Tissue परमिएशन की वजह से, फिर एक मैंने आपको कंसेप्ट समझाया था ब्लड से एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड और एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से इंट्रा सेलुलर फ्लूइड वाला, वो डायग्राम बताया था जो।
ठीक है, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया कि ब्लड का फ्लो बराबर है, यूनिफॉर्म है, तो ड्रग Distribution भी यूनिफॉर्म होना चाहिए। फिर ये भेदभाव क्यों हो रहा है? क्योंकि मैंने आपको बताया टिश्यू परमिएशन की वजह से। फिर ये सारी बात मैंने आपको बता दी कि पार्टीशन कोफिशिएंट ज़्यादा होना चाहिए, लिपोफिलिसिटी ज़्यादा होगी, अनआयनाइज्ड ड्रग है तो परमिएशन हो जाएगा, सेल के अंदर पेनिट्रेट हो जाएगा। मॉलिकुलर साइज अगर ज़्यादा होगा, मॉलिकुलर वेट अगर ज़्यादा होगा तो सेल मेम्ब्रेन क्रॉस नहीं कर पाएगा। छोटे छोटे पार्टिकल जो हैं ईजिली क्रॉस कर लेंगे, ठीक है, ईजिली, पर बड़े बड़े पार्टिकल जो हैं क्रॉस नहीं कर पाएंगे। तो वही बात है कि अगर मॉलिकुलर वेट ज़्यादा होगा, साइज ज़्यादा होगा तो क्रॉस कम कर पाएंगे, ठीक है। फिर एक और टॉपिक है आपका volume of distribution, apparent volume of distribution. तो इसका आपको फॉर्मूला याद रखना है। देखो सबसे पहले तो आप ये याद रखो कि apparent volume of distribution को आप वीडी से डिनोट करोगे, ठीक है। यहाँ पर मैंने लिखा है apparent volume of distribution को आप कैसे डिनोट करोगे, वीडी से डिनोट करोगे। अब मैंने आपको शुरू में बोला कि जब आप ड्रग लेते हो तो ड्रग का डिस्पोजिशन होता है, अलग-अलग नंबर ऑफ प्रोसेस में ड्रग जाती है, डिस्पोजिशन होता है ड्रग का, मतलब कि ड्रग का Distribution भी हो सकता है, मेटाबॉलिज्म भी हो सकता है। Metabolism is also known as biotransformation जो कि लीवर में होता है मेनली। उसके बाद उसका एक्सक्रीशन भी हो सकता है, एलिमिनेशन भी हो सकता है। तो ड्रग के एक नंबर ऑफ प्रोसेस होते हैं, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूट होने से पहले भी ड्रग जैसी बॉडी में जाएगी तो उसके एक नंबर ऑफ प्रोसेस होंगे जिसको हम कह रहे हैं डिस्पोजिशन। तो अलग अलग होगा ना, जैसे amount of drug in the body वो अलग होगा और प्लाज्मा में कितना कंसंट्रेशन है वो अलग होगा। मान लीजिए मैंने 500 mg लिया तो पूरा थोड़ी ना प्लाज्मा में जाएगा, मान लीजिए 300 गया, 250 गया, तो amount of drug in the body divided by the plasma drug concentration, उसको हम बोलेंगे apparent volume of distribution, जिसको हम लिखते हैं वीडी से। इसका फॉर्मूला होता है वीडी, वीडी का मतलब apparent volume of distribution equals to X by C. X का मतलब हो गया आपका amount of drug in the body और सी का मतलब हो गया आपका प्लाज्मा ड्रग कंसंट्रेशन। तो ध्यान रखना VD equals to X by C, X का मतलब हो गया amount of drug in the body और सी का मतलब हो गया plasma drug concentration. So volume of distribution equals to amount of drug in the body divided by the plasma drug concentration. और इसकी एक और डेफिनेशन है, यहाँ पर आप वो भी देख लीजिए। It is defined as the hypothetical volume of the body fluid. एक हाइपोथेटिकल वॉल्यूम मान के हम चल रहे हैं जहां पर हमें पता है कि जो अलग-अलग बॉडी के पार्ट्स है वहां पर ड्रग जो है अलग-अलग डिस्ट्रीब्यूट होता है, इक्वली डिस्ट्रीब्यूट नहीं होता, क्योंकि वहां पर हमने टिश्यू वाला कंसेप्ट पढ़ा है कि टिश्यू कितना परमिएबल है उस ड्रग को लेकर, ड्रग कितना एबिलिटी रखती है उस टिश्यू को परमिएट करने की, उन सब पर डिपेंड होता है। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे plasma and tissue protein binding of drug, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है। यहाँ पर आपको बहुत डिटेल मिलने वाली है, क्योंकि अभी तक आपको एक नॉर्मल प्रोटीन बाइंडिंग पता था, पर आज के, आज के मतलब अब जो नेक्स्ट लेक्चर आएगा उस लेक्चर में मैं आपको बहुत ही डिटेल में पढ़ाऊंगा कि कौन सा प्रोटीन कौन सी ड्रग के साथ बाइंड हो रहा है, प्रोटीन बाइंडिंग के हमारे क्या सिग्निफिकेंस है, क्या काइनेटिक्स है, कौन से फैक्टर अफेक्टिंग है, सब कुछ डिटेल में पढ़ेंगे।
आई होप आपको आज का लेक्चर क्लियर हुआ होगा। अगर आपको लेक्चर से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। ये नोट्स आपको Depth of Biology Application में मिल जाएंगे। Depth of Biology Application आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, और एप्पल यूजर भी Depth of Biology Application का एक्सेस ले सकते हैं। वो डाउनलोड कीजिएगा App Store से माई इंस्टीट्यूट Application. जैसे ही वो माई इंस्टीट्यूट Application डाउनलोड करेंगे, वहाँ पर अपने नंबर से रजिस्टर करके ओ आर जी कोड आपको रिक्वायर्ड होगा, वहाँ पर आप लिखिए एम यू एल एन ओ, फिर आप एक्सेस ले सकते हैं App Store से भी माई इंस्टीट्यूट Application को डाउनलोड करके एप्पल यूज़र। मस्त रहिए, व्यस्त रहिए। जय श्री राम भाइयों, थैंक यू।